जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा। देखिए, भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच समुद्री सुरक्षा को लेकर हाल ही में कोलंबो में आयोजित त्रिपक्षीय वार्ता में भारत की ओर से हिस्सा लिया गया था। तो इसमें कौन थे भारत की ओर से ये आपको बताना है। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है और आपका सही आंसर होगा अजित डोभाल, आपका यहाँ पर सही आंसर है, इन्होंने इसमें हिस्सा लिया था। क्वेश्चन नंबर आपका दो पूछा है, 25 जनवरी को मनाया गया राष्ट्रीय मतदाता दिवस का विषय था, यानी कि इसकी जो थीम्स बताना है। 25 जनवरी को मनाया गया था राष्ट्रीय मतदाता दिवस और इसका विषय क्या था, इसकी थीम्स क्या थी। तो आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर एक, हमारे मतदाताओं को सशक्त, सतर्क, सुरक्षित और सूचित करना इसका विषय था। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने हाल ही में स्वदेशी स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। यह परीक्षण निम्न में से किस विमान से किया गया था? तो वह विमान बताना है जिससे इसका सफल परीक्षण किया गया था, मिग, हॉक, राफेल या फिर तेजस। तो आपका तीन का राइट आंसर है सी, यानी कि हॉक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछा है, वित्तीय वर्ष के पहले आठ महीने में किस अवधि में भारत में अब तक का सबसे अधिक एफडीआई इक्विटी प्रवाह दर्ज किया गया है? तो यहाँ पर आपको बताना है वित्तीय वर्ष के पहले आठ महीने में। तो आपका यहाँ पर चार का राइट आंसर है अप्रैल से नवंबर 2020 के बीच जो है इक्विटी प्रवाह दर्ज किया गया है सबसे अधिक। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, भारत में बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के परेड में किस देश के त्रिसेवा दल श्री त्रिसेवा बल दस्ते ने भाग लिया था? तो किस देश के ये आपको बताना है, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान या नेपाल। बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के परेड में। तो पांच का राइट आंसर है सी, यानी कि बांग्लादेश को बांग्लादेश जो है इसकी जो त्रिसेवा बल है इसने इसमें भाग लिया था। क्वेश्चन नंबर छह है, मोरक्को ने इजराइल के साथ हाल ही में पूर्ण राजनयिक संबंध स्थापित किए जाने की घोषणा की है। इस संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, एक कथन आपका ये दिया गया है और आपके यहाँ पर अगले कथन जो यहाँ पर दिए गए हैं वह यहाँ पर ये दिए गए हैं। तो यहाँ पर कूट भी दिए गए हैं, तो कूट की सहायता से आपको बताना है। तो छह का राइट आंसर है आपका डी, यानी कि आपके यहाँ पर जो तीनों कथन है वह सही कथन दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा है, हाल ही में संपन्न हुए मुक्केबाजी विश्व कप प्रतियोगिता में भारत ने कुल कितने पदक प्राप्त किए हैं? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, करंट के ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आपका सही आंसर है यहाँ पर सात का सी, यानी कि नौ पदक इसमें हासिल किए हैं भारत ने। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है, हाल ही में संपन्न हुए छठे भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2020 का लक्ष्य था। तो इसका लक्ष्य क्या था? तो आठ का राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर, इसका लक्ष्य था युवाओं में 21वीं शताब्दी के कौशल विकसित करना। तो इसका ये लक्ष्य था, तो विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। यहाँ पर आपसे पूछा है पासेक्स, पासेक्स जो नौसैन्य अभ्यास में भारत के साथ हिस्सा लेने वाला देश है वह कौन सा देश है जिसमें इस नौसैन्य अभ्यास में भारत के साथ हिस्सा लिया था? तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है आपका डी, यहाँ पर राइट आंसर है एक, दो, तीन और चार, यानी कि यहाँ पर रूस, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और वियतनाम आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, सोलह नवंबर को इनमें से कौन सा दिवस मनाया जाता है? चार विकल्प आपके दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस है और दस का बी राइट आंसर है। कूट में आपको बताना है एक और दो, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस और राष्ट्रीय प्रेस दिवस, ये दोनों दिवस मनाए जाते हैं सोलह नवंबर को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है, अशोक का सिंह चतुर्मुख शीर्ष खालिस्तान में एक स्तंभ पर था, तो कन्नौज, संभल या गौतम बुद्ध नगर या सारनाथ में। तो आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह का डी राइट आंसर है सारनाथ, आपका सही आंसर है बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बारह है, विशाख दत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस कौन सी भाषा में लिखा गया है? तमिल, संस्कृत, पाली, हिंदी। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है ये लिखा गया है संस्कृत में। विजयनगर राज्य जो है किस नदी के किनारे स्थित था? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्या होगा राइट आंसर बताइए। विजयनगर राज्य किस नदी के किनारे स्थित था? तो आपका यहाँ पर ये चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि तुंगभद्रा आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा है, पानीपत का द्वितीय युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? तो पानीपत का जो द्वितीय युद्ध लड़ा गया था ये किन के बीच लड़ा गया था? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है अकबर और हुमायूं, आपका यहाँ पर सही आंसर विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। तारीख फिरोजशाही के लेखक खालिस्तान हैं,
हमने बनाया था
इसके लेखक कौन है? तो पंद्रह का सही आंसर है आपका क्या होगा राइट आंसर? जियाउद्दीन बर्नी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इनमें से किस लड़ाई में अंग्रेजों ने बंगाल के नवाब सिराज उद्दौला को हराया था? तो किस लड़ाई में हराया था अंग्रेजों ने? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर बताना है। तो आपका राइट आंसर है कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई, ये जो है आपका सही आंसर है।
चाची तो बोलो।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है सत्रह है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रसिद्ध नेताओं में से एक तात्या टोपे को अंग्रेजों ने अठारह सौ उनसठ में खालिस्तान में फांसी दी थी।
हम्म।
तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राइट आंसर है बी, यानी कि शिवपुरी में इनको फांसी दी गई थी, शिवपुरी में दी गई थी इनको फांसी तात्या टोपे जी को। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह पूछा है, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the bomb नामक प्रसिद्ध लेख लिखा गया है? तो किसके द्वारा लिखा गया है? क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर है आपका भगवती चरण बोहरा, आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी। पंचशील का नारा किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर बताना है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू आपका यहाँ पर सही आंसर है, पंडित जवाहरलाल नेहरू। सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? तो यहाँ पर आपको बताना है, बीस का राइट आंसर महत्वपूर्ण है, सबसे प्राचीन पुराण बताना है तो बीस का ए राइट आंसर है, मत्स्य पुराण आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर ए। क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस पूछा है, कौन सा जलकाय अंडमान द्वीपों को निकोबार द्वीप से अलग करता है? तो कौन करता है ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर 21 का विकल्प नंबर डी, 10 डिग्री चैनल आपका यहाँ पर जो है सही आंसर है, विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। मूक माटी जिसको साइलेंट वैली बोला जाता है, ये कहाँ पर स्थित है? केरल में, महाराष्ट्र में, बिहार में या त्रिपुरा में? तो 22 का सही आंसर है मूक माटी। साइलेंट वैली ये केरल में स्थित है, तो विकल्प नंबर ए आपका बिल्कुल सही आंसर बताया है। क्वेश्चन नंबर 24 देख लेते हैं, भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? क्वेश्चन नंबर है आपका तेईस, तेईस का राइट आंसर है, ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हीराकुंड आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस का विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किस भारतीय वैज्ञानिक ने नॉर्मन बोरलॉग के साथ सहयोग किया जिसकी परिणति भारत में हरित क्रांति के रूप में हुई, ये बताना है। तो सत्येंद्र नाथ बोस, मेघनाथ साहा या फिर हरे गोविंद खुराना, एम एस स्वामीनाथन। चौबीस का डी राइट आंसर है, एम एस स्वामीनाथन बिल्कुल सही आंसर बताया। क्वेश्चन नंबर 25 यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 25, तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 25। सीमेंट का उत्पादन करने में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन। 25 का राइट आंसर है आपका बी, यानी कि दूसरा स्थान है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। किसी स्थान की आर्द्रता जानने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है, बताइए। वह उपकरण कौन सा है? वह उपकरण आपके लिए यहाँ पर बताना है कौन सा उपकरण है। क्वेश्चन नंबर 26 है और आपका सही आंसर है 26 का विकल्प नंबर एक, यानी कि 26 का विकल्प नंबर एक यानी कि हाइग्रोमीटर आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, हाइग्रोमीटर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 27 क्या पूछा, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा है? तो जो मौलिक अधिकार है इनको लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा है? उच्चतम न्यायालय, संसद, राष्ट्रपति, राज्य विधानमंडल, तो किसको सौंपा है? तो आपका राइट आंसर है उच्चतम न्यायालय आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 28 पूछा है कि श्री रामनाथ कोविंद भारत के खालिस्तान हैं।
तो जो राष्ट्रपति हैं और कौन से नंबर के हैं, तो आपका यहाँ पर 28 का सही आंसर है विकल्प नंबर बी चौदहवें, चौदहवें आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, लोकसभा के पहले स्पीकर कौन थे? क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर बताना है, तो उनतीस का सही आंसर है आपका जी वी मावलंकर एंगर आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर होगा। खालिस्तान को विधानसभा का संशासन करने की जो शक्ति होती है तो किसको होती है, ये आपके लिए बताना है। तीसवा क्वेश्चन है और तीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि राज्यपाल। राज्यपाल विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतीस पूछा है, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? तो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन जो हुआ था ये किससे संबंधित था? तो इकतीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी पंचायती राज्य संस्थाओं से संबंधित था। बिल्कुल सही, डी आपका सही आंसर है। घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा हेतु अधिनियम कब लागू किया गया? क्वेश्चन नंबर बत्तीस का आंसर बताना है। घरेलू हिंसा से महिलाओं की सुरक्षा हेतु अधिनियम कब लागू किया गया? तो बत्तीस का राइट आंसर है विकल्प नंबर ए यानी कि 2006 में। 2006 आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस पूछा, म्यूचुअल फंड और शेयर बाजारों के लिए मूलभूत विनियामक प्राधिकार किसे प्राप्त है? तो भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड को, भारत सरकार को, भारतीय रिजर्व बैंक को या स्टॉक एक्सचेंज को। तैंतीस का आंसर बताना है, तो तैंतीस का आपका विकल्प नंबर एक भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड आपका सही आंसर होगा। भारत का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा, भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सिक्किम, मिजोरम, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश। तो चौंतीस का जो सही आंसर है विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है, सिक्किम आपका राइट आंसर होगा। कृषि उत्पादन बेचने के लिए कृषि उत्पादन बेचने के लिए एक नया मंच भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया है, उस नए मंच को दिए गया नाम क्या है? उस नया मंच को दिया गया नाम क्या है? तो आपका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर पैंतीस का कौन सा होगा विकल्प बता दीजिए। बिल्कुल सही, ई रकम आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर होगा ई रकम। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छत्तीस पूछा है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस कि रुपये बीस हजार करोड़ के पंचवर्षीय बजट के साथ प्रारंभ की गई नमामि गंगे परियोजना के अंतर्गत कितनी नदियां सम्मिलित की गई थी? तो जो नमामि गंगे परियोजना के अंतर्गत जो नदियां सम्मिलित की गई थी, चार नदियां, बारह नदियां, आठ नदियां, केवल गंगा, तो इसमें सम्मिलित की गई थी केवल गंगा नदी सम्मिलित की गई थी। तो विकल्प नंबर ए डी जो है आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या पूछा है, धुंध जो नमी के बड़े कणों से बना है कहलाता है, कोहरा, बादल, ओस या उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, ये कहलाता है कोहरा कहलाता है। क्या कहलाता है? कोहरा, बिल्कुल सही आंसर है। भारत में कुल कितने संरक्षित जैवमंडल यानी कि बायोस्फीयर रिजर्व हैं? दस हैं, अठारह हैं, बारह हैं, पच्चीस हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है और अड़तीस का सही आंसर है आपका सी यानी कि अठारह आपका सही आंसर होगा। सी आपका सही आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? मीथेन, जलवाष्प, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड। उनतालीस का आंसर बताना है। तो यहाँ पर ग्रीन हाउस गैस नहीं है तो नाइट्रोजन आपका विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन नंबर आपसे चालीस की विश्व बाघ दिवस वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर चालीस है, महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है उनतीस जुलाई को। उनतीस जुलाई आपका यहाँ पर सही आंसर है। किसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? क्वेश्चन नंबर इकतालीस आंसर बताइए, नीला, पीला, हरा या नारंगी। तो किसका तरंग दैर्घ्य जो होता है वह सबसे अधिक होता है? तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आपका जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर डी यानी कि नारंगी आपका यहाँ पर सही आंसर है। कण बोसेन, कण बोसोन नाम का संबंध किस नाम से है? किस नाम से है यहाँ पर आपके लिए बताना है बयालीस में। कण बोसोन नाम का संबंध किस नाम से है? तो बयालीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर बयालीस का विकल्प नंबर यहाँ पर होगा बी यानी कि एस एन बोस आपका सही आंसर है। गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एग्जाम में। गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, राइट आंसर होगा आपका मीथेन, क्लोरीन, हीलियम या नाइट्रोजन। तो मीथेन जो विकल्प नंबर ए दिया है वह आपका सही आंसर है मीथेन। क्वेश्चन नंबर चवालीस है, जंग लगने पर लोहे का भार बढ़ता है, कोई परिवर्तन नहीं, घटता है या परिवर्तन होता है? जंग लगने पर लोहे का भार में क्या परिवर्तन होता है? तो चवालीस का ये राइट आंसर है यानी कि बढ़ता है। निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? ये तो सभी को पता होगा, छोटी पूछे सबसे छोटी हड्डी मानव शरीर की कौन सी है? तो 45 का आपका सी राइट आंसर है स्टेपीज। स्टेपीज जो है ये जो है सबसे छोटी हड्डी मानी जाती है मानव शरीर की। असंगत मैच की पहचान करें, यहाँ पर असंगत कौन सा है यहाँ पर आपको चयन करना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस में करिए चयन, क्या होगा छियालीस का राइट आंसर? तो यहाँ पर हाइड्रोजन ब्लेज पास्कल ये जो है आपका कैसा है, असंगत है, संगत नहीं है, तो विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर है। अब यहाँ पर आपके जो क्वेश्चन है सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास, ये चार क्वेश्चन आपकी यहाँ पर क्या है रीजनिंग से संबंधित पूछे गए हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये आपकी रीजनिंग से संबंधित हैं तो इनको छोड़ देते हैं, यहाँ पर इन क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। इनमें से किस विद्वान ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहा था? तो चार विकल्प भी दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा सही आंसर।
तो किस विद्वान ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल कहा था? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प number C, Rahul Sankrityayan. Question number बावन पूछा है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य की आदिकाल यानी कि प्रारंभिक काल को किस नाम या नामों से संबोधित किया है? किसने? डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने। ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। तो यहाँ पर बावन का आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी, संधिकाल या चारण काल आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, ज्ञान राशि के संचित कोष का नाम साहित्य है। साहित्य के संदर्भ में यह किस मनीषी का कथन है? ये कथन बताना है किस मनीषी का ये कथन है साहित्य के संदर्भ में। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन है अपना महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। पृथ्वीराज रासो के रचयिता का नाम बताइए। चंदबरदाई हैं, जगनिक हैं, अमीर खुसरो हैं, नरपति नाल्य हैं। पृथ्वीराज रासो के रचयिता पूछा है आपसे, तो आपका यहाँ पर चौवन का राइट आंसर है चंदबरदाई। चंदबरदाई आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, नांगरी प्रचारणी सभा से प्रकाशित पृथ्वीराज रासो के संस्करण को प्रमाणिक मानने वाले विद्वान इनमें से कौन है? रामचंद्र शुक्ल जी हैं, श्याम श्यामल दास या कर्नल टॉड या गौरीशंकर हीराचंद्र ओझा। तो पचपन का सही आंसर है कर्नल टॉड आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका छप्पन पूछा है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने साहित्यिक अपभ्रंश को किस नाम से पुकारा है? अपभट्ट, अभ्रट, अप, अभट्ट या फिर अपभ्रष्ट या पुरानी हिंदी या देसी भाषा। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने साहित्यिक अपभ्रंश को किस नाम से पुकारा है? छप्पन का राइट आंसर है बी, पुरानी हिंदी। क्वेश्चन नंबर संतावन पूछा है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान पृथ्वीराज रासो को सर्वथा अप्रमाणिक ग्रंथ मानने वालों में शामिल नहीं है? देखिए नहीं है पूछा है आपसे यहाँ पर, तो संतावन का राइट आंसर है आपका बी यानी कि मोहन लाल विष्णुलाल पांड्या आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य का नाम बताना है, तो अंठावन का आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? द्वैताद्वैतवाद के प्रवर्तक है निम्बार्काचार्य यानी कि विकल्प नंबर ए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ आपसे यहाँ पर पूछा है कि दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, उपरोक्त काव्य पंक्तियां किसने कही हैं? नाभादास, कबीरदास, अग्रदास, तुलसीदास। तो उनसठ का राइट आंसर है ये पंक्तियां कही हैं कबीरदास, विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर साठ है, इनमें से कौन संत काव्य धारा की कवि नहीं है? नहीं पूछा है संत काव्य धारा की कवि नहीं है, तो आपका साठ का राइट आंसर क्या होगा? संत काव्य धारा की कवि नहीं है तो नाभादास आपका यहाँ पर सही आंसर है, साठ का विकल्प नंबर ए राइट आंसर होगा। सूफी काव्य का उद्देश्य प्रेम निरूपण या इस्लाम धर्म का प्रचार, काव्य शास्त्र निरूपण, राष्ट्रीय चेतना।
क्वेश्चन नंबर इकसठ है और राइट आंसर है प्रेम निरूपण, विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है। राम और सीता के विवाह के अवसर पर किस कवि ने जो है मिथिला की स्त्रियों से गारी गीत गवाया है, ये आपको बताना है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर बासठ का जो सही आंसर है, बासठ का क्या है सही आंसर, केशव दास आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर केशव दास आपका विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिरसठ क्या पूछा है तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, सूर सागर के पदों का भावानुसरण करते हुए किस कवि ने कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है? तो कृष्ण के जीवन का चित्रण किया है ब्रजवासी दास या रामचरण दास या मंचित या प्रेम सखी। तो ये चार विकल्प हैं, वह कौन है? तो आपका यहाँ पर तिरसठ का राइट आंसर है ब्रजवासी दास आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंसठ आपसे पूछा है यहाँ पर कि रीतिकाल के कवि रसलीन का लिखा ग्रंथ इनमें से कौन सा है? तो अंग दर्पण, रस रत्नाकर, यमुना लहरी, ब्रज विलास। यहाँ पर आपको बताना है रसलीन का लिखा ग्रंथ कौन सा है। चौंसठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक अंग दर्पण। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल नाम दिया है किसने, ये नाम दिया है ये आपको बताना है। उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल नाम किसने दिया है? तो पैंसठ का डी राइट आंसर है रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है विकल्प नंबर डी। सुजान सागर के लेखक कौन है? घनानंद ठाकुर, बोधा आलम। क्वेश्चन नंबर छियासठ और छियासठ का सही आंसर क्या होगा? तो छियासठ का आपका सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि घनानंद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। कुंदन को रंग फीको लगे झलके अति अंगन चारु गुराई, ये पंक्तियां जो है किस कवि की हैं? क्वेश्चन नंबर सड़सठ में बताना है ये पंक्तियां जो है किस कवि द्वारा कही गई हैं। तो ये पंक्तियां कही गई हैं मतीराम, मतीराम जी की ये पंक्तियां हैं, तो विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अड़सठ क्या पूछा है तो देख लेते हैं। द्रग उर्जत कूटत कुटुंब जुरत चतुर्चित प्रीति, यह कथन किसका है? बिहारी, जायसी, तुलसी, कबीर। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है और आपका सही आंसर है ये कथन जो है बिहारी जी का है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर है। उनहत्तरवा क्वेश्चन पूछा है, गुड़िया भीतर गुड़िया किसकी आत्मकथा है? ममता कालिया, ममता भाटिया या मैत्री पुष्पा, नासिरा शर्मा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है और उनहत्तर का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है, यानी कि मैत्रेय पुष्पा आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्तर पूछा है, निम्नलिखित में से उन्नीसवीं सदी में खड़ी बोली हिंदी के विकास में हिंदी के अस्तित्व की लड़ाई लड़ने वाले रचनाकार कौन हैं? तो उन्नीसवीं सदी में खड़ी बोली हिंदी के विकास में हिंदी के अस्तित्व की लड़ाई लड़ने वाले जो रचनाकार हैं, तो सत्तर का सी राइट आंसर है राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पूछा है आपसे, अयोध्या से उपाध्याय हरिवध का प्रसिद्ध काव्य है कामायनी, कुरुक्षेत्र, प्रिय प्रवास या साकेत। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकहत्तर और अयोध्या सिंह उपाध्याय जी का ये प्रिय प्रसिद्ध काव्य है, तो प्रिय प्रवास आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी। पंत की ताज कविता किस भावधारा का प्रतिनिधित्व करती है? छायावादी, प्रयोगवादी, प्रगतिवादी या हालावादी? बहत्तर का राइट आंसर बताना है विकल्प नंबर बी प्रगतिवादी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देख लेते हैं, क्या पूछा है कि आत्मा का संग्राम आत्मा से और देह का संग्राम देह से जीता जाता है। रामधारी सिंह दिनकर का यह कथन किस कृति के संदर्भ में कहा गया है? बताइए किस कृति के संदर्भ में कहा गया है? तो तिहत्तर का राइट आंसर है आपका सी यानी कि कुरुक्षेत्र आपका सही आंसर होगा। तार सप्तक में सम्मिलित नहीं है तो कौन नहीं है सम्मिलित नहीं पूछा है आपसे, तो चौहत्तर का राइट आंसर है शमशेर बहादुर सिंह, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। नाटक जारी है काव्य संग्रह की रचयिता कौन है? क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का आंसर बताइए। चार विकल्प दिए गए हैं और सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य करते जाएं। और पचहत्तर का राइट आंसर है लीलाधर जगुड़ी आपका सही आंसर है। नाटक जारी है काव्य संग्रह की रचयिता है। क्वेश्चन नंबर आपका छिहत्तर पूछा है, निम्नलिखित में से दंत्य ध्वनि है, दंत्य ध्वनि आपके लिए बताना है कौन सी है। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का राइट आंसर है सी यानी कि ता आपका सही आंसर होगा, ता। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, कौन से शब्द में रा व्यंजन नहीं है? देखिए रा व्यंजन नहीं पूछा है आपसे, बताइए रा व्यंजन नहीं है तो आपका सतहत्तर का बहुत ही सरल क्वेश्चन है। विकल्प नंबर आपका क्या होगा राइट आंसर, मातृ भूमि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। सतहत्तर का आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है डी राइट आंसर है। ब्राह्म चिन्ह प्रयुक्त होता है तो यहाँ पर बताइए ब्राह्म चिन्ह प्रयुक्त होता है तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है और आपका सही आंसर है यह जो क्या होगा राइट आंसर तुल्यता सूचक, तुल्यता सूचक आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका उन्यासी यहाँ पर पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? प्रतिनिधि किस प्रकार शुद्ध लिखेंगे यहाँ पर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर उन्यासी में, और उन्यासी का राइट आंसर विकल्प नंबर एक, ये प्रतिनिधि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। एक की वर्तनी शुद्ध है, किसकी यहाँ पर वर्तनी शुद्ध है अस्सी में बताइए, यहाँ पर बताना है एक की वर्तनी शुद्ध है तो किसकी वर्तनी शुद्ध है, तो अस्सी का राइट आंसर है आविष्कार, आविष्कार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर ए। कितनी कैद है नाटक है, किसका नाटक है तो नागबोडस, दुष्यंत कुमार, प्रतिभा अग्रवाल, मृदुला गर्ग, तो आपका इक्यासी का सही आंसर है यहाँ पर राइट आंसर मृदुला गर्ग आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर बयासी, जातिवाचक संज्ञा शब्द है, जातिवाचक पूछा है कामायनी या रसीला, आम या वकील। तो बयासी का आपका देखिए वकील जो है ये जातिवाची जातिवाचक संज्ञा शब्द माना जाता है, वकील डी राइट आंसर होगा। जलेबी में मिठास अधिक रेखांकित शब्द का विशेषण बताइए। यहाँ पर मिठास का जो है इस शब्द का विशेषण बताना है, तो तिरासी का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर मिठास का, मिठास का मीठा आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी। क्वेश्चन नंबर आपका चौरासी है, कौन सर्वनाम का गुणवाचक शब्द दिए गए विकल्पों में से चिन्हित कीजिए। कौन, कौन ये सर्वनाम है, इसका गुणवाचक शब्द आपके लिए बताना है विकल्प में से, तो चौरासी का राइट आंसर है आपका कौन का कैसा हो जाएगा, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है कैसा। और क्वेश्चन नंबर आपका पचासी है, निम्न में सर्वनाम शब्द है, कौन सा है सर्वनाम शब्द आपको बताना है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो पचासी में, और सर्वनाम शब्द है पचासी में डी यानी कि कौन आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छियासी है, वह बहुत धार्मिक व्यक्ति है, वाक्य में रेखांकित पद है, बताइए धार्मिक, तो बताइए यहाँ पर इस वाक्य में आपके लिए रेखांकित पद बताना है, संज्ञा क्रिया सर्वनाम विशेषण, तो छियासी का राइट आंसर होगा विशेषण, विशेषण आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। यह कहानी रोचक है, यह विशेषण का कौन सा भेद है, ये आपके लिए भेद बताना है, ये विशेषण का कौन सा भेद होगा। सतासी का सही आंसर बताना है और आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि सर्वनामिक आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी। क्वेश्चन नंबर अठासी आपसे क्या पूछा है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें अकर्मक क्रिया प्रयुक्त है। अपर अकर्मक क्रिया बताना है, अकर्मक क्रिया जो है किसमें प्रयुक्त की गई है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी का सही आंसर बताना है, तो आपका अकर्मक क्रिया यहाँ पर प्रयोग की गई है, शिशु रो रहा है इसमें, विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर होगा। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, तीन, चार, छः, दो। क्वेश्चन नंबर नवासी, नवासी का राइट आंसर है, देखिए कर्म के आधार पर क्रिया के भेद पूछा है तो आपका नवासी का डी राइट आंसर है, दो आपका सही आंसर है। निम्नलिखित में से क्या एक संयुक्त क्रिया विशेषण नहीं है, प्रतिपल, कुछ ना कुछ, सांझ सवेरे, वहां पर नहीं पूछा है, क्रिया विशेषण नहीं है, तो नब्बे का राइट आंसर है डी, वहां पर आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है आपका इक्यानवे कि वह दिन भर पढ़ता रहता है, रेखांकित पद में अवयव का भेद बताइए। दिन भर बताइए, इसमें आपके लिए रेखांकित पद में अवयव का भेद बताना है, तो आपका राइट आंसर है इक्यानवे का बी, निपात आपका सही आंसर होगा, निपात आपका सही आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बानवे पूछा है कि ऐसे कौन से शब्द हैं जिनका प्रयोग स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों रूपों में होता है, तो वह शब्द आपके लिए बताना है बानवे में कौन से शब्द हैं, तो बानवे का सी राइट आंसर है राष्ट्रपति प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री आपका सही आंसर है बानवे का सी। दिए गए विकल्पों में से वधू का बहुवचन कौन सा होगा, वधू का बहुवचन बहुत ही सरल क्वेश्चन है, तिरानवे क्वेश्चन है, वधुएं आपका यहाँ पर विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है। से के द्वारा किस कारक का परसर्ग है, से के द्वारा किस कारक का परसर्ग है, अपादान, करण, संप्रदान या प्राधिकरण।
तो आपका चौरानवे का सही आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि करण आपका सही आंसर है। करण कारक किस वाक्य में है? यहाँ पर आपके लिए वह चार वाक्य दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि करण कारक कौन से वाक्य में है। तो पंचानवे का आपका राइट आंसर होगा बी, यानी कि वह कलम से लिखता है, इसमें करण कारक प्रयुक्त हुआ है। निम्न में योग ऋण बताना है, योग ऋण शब्द है पीला है या पर जलज या दूध वाला। निम्न में योग ऋण शब्द कौन सा है? तो छियानवे का आपका बी राइट आंसर होगा जलज। जलज आपका सही आंसर है। त्यक्त शब्द का तद्भव क्या होगा? त्यक्त शब्द का तद्भव बताना है तो संतानवे का ए राइट आंसर होगा तीता। तीता आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। रेलगाड़ी शब्द है तद्भव, देश, तत्सम या संकर, तो बताइए चार विकल्प हैं। रेलगाड़ी शब्द कैसा है? तो अंठानबे का विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक अवश्य कर लें और शेयर कर दें सभी लोग। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर निन्यानवे आपसे पूछा है, प्रत्याशा शब्द में उपसर्ग कौन सा होगा? आ, प्रा, प्रति, प्रत्या। तो प्रत्याशा में उपसर्ग बताना है। निन्यानवे का राइट आंसर सी प्रति आपका सही आंसर है, प्रति आपका राइट आंसर है। आहट, आवट, आस आदि किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं? ये किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं? तो सौ का आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह सी राइट आंसर है, यानी कि भाववाचक। भाववाचक आपका सही आंसर है। ऋजु शब्द का विलोम क्या होगा? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 101 का राइट आंसर है वक्र, यानी कि विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर होगा। सुसुप्ति, सुसुप्ति का विलोम बताना है जागृत, जगाना, जागना, जागरण। क्वेश्चन नंबर 102 का सही आंसर क्या होगा? तो 102 का राइट आंसर है जागृत आपका यहाँ पर राइट आंसर है। चंद्रिका का पर्याय क्या है? चंद्रहास, कौमुदी, रजत या स्वर्णकिरण। क्वेश्चन नंबर 103 का सही आंसर बताइए। तो 103 का राइट आंसर है कौमुदी। चंद्रिका का पर्याय क्या है? कौमुदी। दिए गए विकल्पों में से मनोहर का समानार्थी शब्द चुनिए। यहाँ पर मनोहर का समानार्थी शब्द कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर 104 है, राइट आंसर है आपका मनोहर का सुहावना। सुहावना ये जो है समानार्थी है मनोहर का। यहाँ पर क्वेश्चन आपसे 105 पूछा है, क्या पूछा है तो देख लेते हैं कि प्रमत्त स्वेच्छाचारी का अन्य अर्थ क्या होगा। तो इसका अन्य अर्थ बताना है 105 का। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर तो यहाँ पर सही आंसर है उन्मत्त आपका सही आंसर है विकल्प नंबर ए। अभय उभय शब्द युग में का सही अर्थ बताना है, अभय और उभय, इसका आपके लिए सही अर्थ यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 106 में बताना है। तो 106 का right answer A right answer होगा निर्भय दोनों, निर्भय दोनों, तो 6 का ए राइट आंसर है। अणु का अर्थ खालिस्तान होता है परंतु अणु का अर्थ कण होता है, ये समरूपी भिन्नार्थक शब्द हैं। तो यहाँ पर आपके लिए खालिस्तान में बताना है अणु का अर्थ क्या होता है। देखिए अणु का अर्थ, अर्थ तो कण होता है, तो अणु का अर्थ क्या होगा? तो 107 का राइट आंसर है बी, यानी कि पीछे, पीछे आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 108 पूछा है, दिन दीन शब्द युग्म का सही अर्थ क्या होगा? दिन और दीन का यहाँ पर सही अर्थ बताना है तो 108 का राइट आंसर है दिवस और गरीब आपका सही आंसर होगा, दिवस और गरीब। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पूछा है 109, जैसे बुलाया ना गया हो वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है अतिथि, अनाहूत या अभ्यागत या रिश्तेदार। जैसे बुलाया ना गया हो तो वाक्य के लिए प्रयुक्त एक शब्द आपके लिए बताना है तो 109 का राइट आंसर है सी, अनाहूत आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 110 है, क्या पूछा है कि वह कन्या जिसके साथ विवाह का वचन दिया गया है के लिए एक शब्द बताना है तो 110 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बागदत्ता, बागदत्ता विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 111 पूछा है आपसे, सदैव का संधि विच्छेद करें तो सदैव का संधि विच्छेद क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 111 है, महत्वपूर्ण है और आपका सदा धन एव बराबर सदैव, ये जो है आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। मनोयोग, मनोयोग का संधि विच्छेद बताना है तो यहाँ पर 112 का राइट आंसर है मनोयोग, मनः धन योग बराबर मनोयोग, तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन में समास आपके लिए बताना है 113 में चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका यहाँ पर सही आंसर है 113 का विकल्प नंबर सी यानी कि बहुव्रीहि समास आपका सही आंसर होगा। पंचवटी में कौन सा समास है? तो ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सरल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 114 है और दिगु, दिगु यहाँ पर दिगु लिखा है, दिगु समास आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 115 पूछा है, निम्नलिखित वाक्य में प्रधान उपवाक्य है। मेरा यह सोचना कि लोकेश प्रतिभाशाली छात्र है, यह सही निकला। यह आपके लिए बताना है, प्रधान वाक्य है, निम्नलिखित वाक्य में प्रधान उपवाक्य है कौन सा है? तो 115 का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर डी, मेरा यह सोचना सही निकला, ये जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 116 पूछा है, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य पहचानना है तो चार विकल्प दिए गए हैं, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, कौन सा होगा यहाँ पर शुद्ध वाक्य। क्वेश्चन नंबर 116 है और राइट आंसर है जब तुम फोन करोगे तो मैं आऊंगा, ये जो है आपका सही शुद्ध वाक्य माना जाएगा, विकल्प नंबर ए। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ पर रिक्त स्थान क्या होगा बताइए। यह रास्ता खाली स्थान है, सावधानी पूर्वक चलें। तो यहाँ पर यह रास्ता खाली स्थान है तो खाली स्थान पर आपके लिए बताना है तो 117 का ये राइट आंसर है, यह रास्ता दुर्गम, दुर्गम है, सावधानी से, सावधानी पूर्वक चलें। क्वेश्चन नंबर 118 है, निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स का विरोधी है? भयानक, सिंह, वीर, श्रृंगार या करुण। तो बीभत्स रस का विरोधी कौन सा रस माना जाता है? तो 118 का राइट आंसर है श्रृंगार, यानी कि विकल्प नंबर आपका ये सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 119 देख लेते हैं क्या पूछा है, केशव कही न जाए का कहिए, देखत तो देखत तव रचना विचित्र अति समझू मन ही मन रहिए में इसमें है रौद्र रस है, भयानक रस है, शांत अद्भुत रस। यहाँ पर आपके लिए रस बताना है कौन सा रस है, तो 119 का आपका राइट आंसर है अद्भुत रस है। कौन सा रस है? अद्भुत। क्वेश्चन नंबर 120 क्या पूछा है, दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? दो, छह, तीन या फिर चार। दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? तो आपका 120 का राइट आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि इसमें चार छंद होते हैं। क्वेश्चन नंबर 121 पूछा है, क्या पूछा? अनुष्टुप है, अनुष्टुप है क्या है? एक छंद है, एक रस है, एक अलंकार है या एक गुण है। क्वेश्चन नंबर 121 है महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर ये क्या है? एक छंद है, छंद आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 122 पूछा है, रावण सिर सरोज बनचारी चली रघुबीर सिली मुखधारी। सिली मुख में अलंकार बताना है, सिली मुख में कौन सा अलंकार होता है? श्लेष, वृत्तानुप्रास, वृत्तानुप्रास या लाटानुप्रास या उपमा। तो 122 का श्लेष आपका सही आंसर है, इसमें सिली मुख में अलंकार श्लेष होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका 123 पूछा है, क्या पूछा है? नित्य प्रति पुण्य पुण्योई रहे आनंद ओप उजास में अलंकार आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 123 में कौन सा इसमें अलंकार होगा? आपके चार विकल्प भी दिए गए हैं। 123वां क्वेश्चन है और आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी अतिशयोक्ति आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन है 124, हाथ मलते रह जाना, इस मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये आपका क्या है? मुहावरा है, मुहावरा है और इसका अर्थ आपके लिए बताना है। हाथ मलते रह जाना इसका अर्थ होगा क्या होगा? पछताना। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर, अर्थ बताना है तो पछताना आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 25 है, 125, कांट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती का अर्थ क्या होगा? 125 का आंसर बताना है। तो डी राइट आंसर है, छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता, ये जो है सही आंसर होगा। अग्नि परीक्षा किस रचनाकार की कृति है? कौटिल्य, चतुरसेन, प्रेमचंद्र, आचार्य तुलसी। क्वेश्चन नंबर 126 का आंसर बताना है, अग्नि परीक्षा किस रचनाकार की कृति है? 126 का डी राइट आंसर है, आचार्य तुलसी आपका सही आंसर है। प्रेम सागर किसकी कृति है? प्रेम सागर बताना है। क्वेश्चन नंबर 127 है और 127 का राइट आंसर होगा प्रेम सागर एक कृति किसकी है? लल्लू लाल। बिल्कुल सही, लल्लू लाल विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन सी कृति महादेवी वर्मा की है? क्वेश्चन नंबर 128 में बताना है, निहार, कामायनी, साकेत या प्रिय प्रवास। तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है, महादेवी वर्मा जी की कृति पूछा है यहाँ पर, तो 128 का ए राइट आंसर होगा निहार, नीरजा, रश्मि, ये इनकी कृति मानी जाती है महादेवी वर्मा जी की। अंगे अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? वह कृति बताना है अज्ञेय जी की कौन सी वह कृति है जिस पर इनको क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और एक का सही आंसर होगा कितनी नाव में कितनी बार, ये आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी। क्वेश्चन नंबर 130 पूछा है, अलका सरावगी को किस रचना के लिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? किसको? अलका सरावगी को। अलका सरावगी को किस रचना के लिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? 130 का सही राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, कली कथा वाया बाईपास आपका सही आंसर होगा। अलका सरावगी की ये रचना है कली कथा वाया बाईपास। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी कौन सी है? तो क्वेश्चन नंबर 131 है और 131 का सही आंसर होगा आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? विकल्प नंबर ए सही आंसर है। जयशंकर प्रसाद जी की पहली कृति पूछा है तो विकल्प नंबर ए यानी कि ग्राम आपका सही आंसर है। झूठा सच के लेखक है मैथिली शरण गुप्त हैं, कबीर, विष्णु प्रभाकर या यशपाल। 132 का आंसर बताना है, झूठा सच के लेखक हैं तो 132 का आपका डी राइट आंसर है यशपाल। यशपाल आपका यहाँ पर डी सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अमृत और विष किसकी रचना है? अब्दुल बिस्मिल्लाह खां, सुमित्रा नंदन पंत, अमृतलाल नागर, केदारनाथ अग्रवाल। क्वेश्चन नंबर 133 है और 133 का राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? अमृतलाल नागर यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। मुंशी तोताराम उपन्यासकार प्रेमचंद द्वारा लिखित किस उपन्यास के पात्र हैं? गोदान, निर्मला, रंगभूमि या कर्मभूमि? तो मुंशी तोताराम उपन्यासकार प्रेमचंद द्वारा लिखित किस उपन्यास के पात्र हैं? तो 134 का सी राइट आंसर है निर्मला। निर्मला आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 135 पूछा है, कहानी बूढ़ी काकी तथा अन्य नाटक की रचनाकार कौन है? कहानी बूढ़ी काकी और अन्य नाटक की रचनाकार कौन है? तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 135 का आपका राइट आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? चित्रा मुदगल आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी। क्वेश्चन नंबर 136 पूछा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य में किस विधा में प्रवेश हुआ? आलोचना, कहानी, कविता, उपन्यास। रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य में किस विधा में प्रवेश हुआ? तो आपका राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 136 का ए यानी कि आलोचना आपका सही आंसर होगा। हिंदी हिंदी में रिपोर्ताज विधा का जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर 137 पूछा है आपसे, हिंदी में रिपोर्ताज विधा का जो जनक माना जाता है वह किसे माना जाता है? एक सौ सैंतीस है राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? तो एक सौ सैंतीस का सी राइट आंसर है शिवदान सिंह चौहान जी को ये रिपोर्ताज विधा का जनक माना जाता है हिंदी में। क्वेश्चन नंबर 138 है, रसखान, रहीम देव रत्नाकर आदि मुख्यतः किस बोली में रचना करते थे? अवधी में, बघेली, ब्रजभाषा या मगही? 138 का राइट आंसर बताना है। रहीम रसखान, सॉरी रहीम रसखान देव रत्नाकर, हाँ तो ये जो है किस बोली में रचना करते थे? तो अड़तीस का बी राइट आंसर है ब्रजभाषा। असंगत युग्म का चयन करना है एक सौ उनतालीस में।
बताइए कौन सा युग्म यहाँ पर असंगत है? तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर असंगत युग्म आपका राइट आंसर राही मासूम रजा, पानी के प्राचीर, ये जो है असंगत युग्म है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है एक सौ उनतालीस का। एक सौ चालीस है सैरंध्री के रचनाकार हैं सियाराम शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त या फिर माखनलाल चतुर्वेदी, नरेश नरेश वर्मा। सैरंध्री सैरंध्री के रचनाकार हैं 140 का बी राइट आंसर है मैथिली शरण गुप्त, बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। हिंदी का सर्वप्रथम गीत नाट्य बताना है कौन सा है? अनद है, प्रभात, करुणालय, पंचवटी प्रसंग। हिंदी का हिंदी का सर्वप्रथम गीत नाट्य है तो 141 का आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि करुणालय। करुणालय आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 142 है, गोदान का कौन सा पात्र प्रेमचंद के प्रगतिशील विचारों का वाहक माना जाता है? तो वह कौन सा है गोदान का पात्र जो जो प्रेमचंद जी के प्रगतिशील विचारों का वाहक माना जाता है? तो बयालीस का राइट आंसर होगा क्या होगा? प्रोफेसर मेहता आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। धूप का एक टुकड़ा कहानी के लेखक है भीष्म साहनी, कृष्णा सोबती, राजेंद्र यादव, निर्मल वर्मा। धूप का एक टुकड़ा एक कहानी है और इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो आपका राइट आंसर है निर्मल वर्मा, विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। ठेले पर हिमालय किसकी रचना है? धर्मवीर भारती, अज्ञेय या फिर निर्मल वर्मा, शरद जोशी। एक सौ चवालीस है ठेले पर हिमालय किसकी रचना है? धर्मवीर भारती। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, धर्मवीर भारती जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 145 पूछा है, दस तस्वीरें किस विधा की रचना है? ये आपको बताना है। दस तस्वीरें आत्मकथा है, रिपोर्ताज है, जीवनी है या रेखा चित्र है? बताइए। 145 में बताना है दस तस्वीरें किस विधा की रचना है। 145 का डी राइट आंसर होगा, रेखा चित्र आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 146 से ये आपके जो है गद्यांश से आए हैं, चार पांच क्वेश्चन जो है आपके गद्यांश से हैं, तो गद्यांश पढ़ेंगे तो यहाँ पर देरी हो जाएगी, तो इनको छोड़ देते हैं ये पांच क्वेश्चन। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।